कामाख्या यानी वह जो इच्छाओं को पूरा करती है, जहां लगता है दुनिया का सबसे बड़ा तांत्रिकों और अघोरियों का मेला, जहां से हर साधना शुरू होती है और जहां पर हर साधना खत्म होती है। दुनिया के कोने कोने से तांत्रिक अंबुबाची मेले और नवरात्रों में यहाँ आते हैं। कामाख्या मंदिर का जिक्र कालिका पुराण, योगिनी तंत्र, शिव पुराण, बृहद्वधर्म पुराण में भी मिलता है। पौराणिक कथा के अनुसार जब देवी सती ने अपने योग शक्ति से अपना देह त्याग दिया था तो भगवान शिव क्रोध से भर उठे और वह सती के शरीर को लेकर विनाश का तांडव नृत्य करने लगे। इस दौरान ब्रह्मांड को नष्ट करने से रोकने के लिए भगवान विष्णु ने अपने सुदर्शन चक्र से सती के शरीर को इक्यावन टुकड़ों में काट दिया, जो पृथ्वी के कई हिस्सों पर गिरे। नीलांचल पर्वत पर माता की योनि गिरी थी, जिसके कारण यहाँ कामाख्या देवी शक्तिपीठ की स्थापना हुई। ऐसी मान्यता है कि शक्तिपीठ एक देवी के रूप में परिवर्तित हो गया और जहां मां का योनि अंग गिरा उस जगह पर माता कामाख्या का प्रसिद्ध शक्तिपीठ बना। यह कथा है कि घमंड में चूर असुरराज नरकासुर एक दिन मां कामाख्या को अपनी पत्नी के रूप में पाने का दुराग्रह कर बैठा था। कामाख्या महामाया ने नरकासुर की मृत्यु को निकट मानकर उससे कहा कि यदि वह एक ही रात में नील पर्वत पर चारों तरफ पत्थरों के चार सोपान पथों का निर्माण कर पाया एवं कामाख्या मंदिर के साथ एक विश्रामगृह बनवा पाया, तब वह उससे विवाह कर लेगी। यदि वो ऐसा न कर पाए तो उसकी मौत निश्चित है। घमंड में चूर असुर ने पथों के चारों सोपान प्रभात होने से पूर्व पूर्ण कर दिए और विश्राम कक्ष का निर्माण कर ही रहा था कि महामाया के एक मायावी कुक्कुट मुर्गे द्वारा रात्रि समाप्ति की सूचना दी गई, जिससे नरकासुर ने क्रोधित होकर मुर्गे का पीछा किया और Brahmaputra के दूसरे छोर पर जाकर उसका वध कर डाला। बाद में मां भगवती की माया से भगवान विष्णु ने नरकासुर असुर का वध कर दिया। आज भी माता की वह प्रतिमा रजस्वला होती है। हर वर्ष जब माता रजस्वला होती हैं, तब यहाँ अंबुबाची मेले का आयोजन होता है। इन दिनों माता भगवती के मंदिर के द्वार स्वतः ही बंद हो जाते हैं। यह तीन दिन चलता है। उन तीन दिनों समस्त गुवाहाटी में ना तो कोई मंगल कार्य होता है, ना ही कोई मंदिर खुलता है। के बाद चौथे दिन कामाख्या देवी की मूर्ति को स्नान कराकर वैदिक अनुष्ठान आदि करके मंदिर को जनमानस के दर्शन हेतु पुनः खोल दिया जाता है। यह मंदिर अपने आप में एक अनोखा है। संपूर्ण जगत में ऐसा चमत्कार और ऐसी पूजा पद्धति कहीं और देखने को नहीं मिलती। बताया जाता है कि देवी के रजस्वला होने से पूर्व माता कामाख्या की प्रतिमा के आसपास सूखा सफेद कपड़ा बिछा दिया जाता है, लेकिन तीन दिन बाद जब कपाट खोले जाते हैं तब यह वस्त्र माता की रज के कारण रक्त जैसे लाल हो जाते हैं और इस दिव्य प्रसादी वस्त्र को अंबुबाची वस्त्र कहा जाता है।
हर वर्ष इस मेले के दौरान पास ही में बह रही ब्रह्मपुत्र नदी का जल भी लाल रंग का हो जाता है, जो कि कामाख्या देवी के रजस्वला को दर्शाता है। इन दिनों इस नदी में स्नान करना भी वर्जित माना जाता है। कुछ लोगों का कहना है कि जून महीने में कुछ लाल शैवालों की वृद्धि हुई है, जिसके कारण नदी का रंग लाल हो जाता है। कुछ लोग तो यह भी कहते हैं कि खनिजों के बीच रासायनिक क्रियाएं होती रहती हैं, इससे लाल रसायन मुक्त हो जाते हैं, जिससे यह लाल हो जाता है। लेकिन केवल यही क्षेत्र क्यों? और क्या हमारी देवी शक्ति भी प्रकृति नहीं है?